दोस्तो रेड्मी नोट 8 पो जो 29 अगॉस्ट में लॉंच वा काफी आचा प्राइस और पेसिफिकरिशन की साथ आ रहे तो नोट स्रीज की आंदर रेड्मी का यह पहला कोई फोन जिदार आपको एनेपसी देखने को मिल जाएगा तो जो एनेपसी है यह काफी पुराना फोन जो रहे और भी काफी साला चीज जो आपको यह वीडियो में देखने को मिलेगा तो कीया करना वीडियो कॉम्प्रेट देखते रहे ना तो चलो वीडिईो सुरू करते तो वीडिओ का मिए टापिक में जाने पहले टेक सब्सक्सराइब करके पास में जो बेल फिडिक तो इस तरह का वीडियो मिलते राएगा, तो आपने में टपिक में उपड, तो NFC का फूल फ्राम है, नियार फिल कम्यूनिकेशन, तो यह है NFC का फूल फ्राम, तो NFC क्या है, NFC बेसिकलि आपको आपका डिवाइस, बेसिकलि अगर फोन की बात के आज़े तो फोन का जो बैक NFC एक है, इलेक्टो मैगनेटिक फिल, अगर आपको इधर NFC रहता है, तो बेसिकलि आपका पीछे का एरिया है, यह कॉम्प्रीट एरिया, इधर आपको NFC का अंदर एक एलेक्टो मैगनेटिक फिल क्रेट करता है, तो मेरा पास Moto G5S Plus है, जिसमें आपको NFC देखने को मिलत है, तो उधर आपको करता है, तो अगर आपको क्या करना है, उस NFC NMAWL applies को, और एक NFC NMAWL device के आपको टाछ करके, आपको काफी सरा काम कर पाऊंगे, क्योंकि इधर टाछ करना जोड़र है, इसलिये, क्योंकि जो NFC तो NFC दो डिवाइस के आंदर जो डिस्टेन्स मैक्सिमा तूल है कंपको सबसे पेहला जो काम है वह है पेभेट गेट वह हमेट चाहिए, इसके लिए NFC आपको काफी सीक्योर माना जाता है, बतलब बहुत सीक्योर होता है कि कीसी तरह इहार आपको उधना फलौस देखने को नहीं मिलता है क्योंकि डिस्टेंस के लेक। वाइफाई म जो सबसे पहला जो काम है ओ है payment gateway कि तरव बतलब अज की दिन में आबर अगर आप कोही भी payment gateway में जाओगे तो उधर हम लोग को किया देखने को मिलता है क्मोरें, पे करें में सब्सक्राइब कर कोई झूटेकर दोल्व हैं, पहुर्वरे सताम में केजए हैं जो NFC सपोर्ट करते हैं, तो उधर जाकर आप टाच करोगे, आपको पेह हो जाएगा, पर इसके पहले आपको क्या करना है, आपको जो केडिट कार्ड और डेविट कार्ड है, उसको आपका जो पेमेंट की एप्स है, उसके आंदर आपको इसको रेजिस्टर करना पड़ते है अगर रेजिस्टर करोगे तो उसका बात आपको किसी तरह पासवर्ट देना नहीं पड़ेगा, आपको कार्ड निकलना नहीं पड़ेगा, से जाओ, टाच करो, पेह हो जाएगा, यह है सबसे पहला, आज के दिन में सबसे जियादा इसका उप्योग होता है, हार एक फोन की जो फीचर फोन है, उधर भी आपको NFC देखने को मिलता है, नेक्सली NFC का यूज है, NFC Card है, NFC Name Tag, NFC Name Tag कीया है, NFC Name Tag एक स्टिकर की तरह होता है, उसमें आपको NFC का चीप रहता है, तो जो NFC का चीप रहता है, वो आपको क्या करता है, उसके आंदर आप उस डेटा स्टू कर पाऊगे, तो उससे आपको, आप आपका काम को और भी फास्ट कर पाऊगे, उसके एक एग्जाम्पल सोचिए, आपकी घर में एक वाइफाई है, तो उस वाइफाई का चाहिए, मतलब वाइफाई का कॉम्प्लीट डेटा, उसका क्या नाम है, कौन सा हार्ज में चाल र होता है, तो उसको आप किसी तरह गुपनाइप पड़ेगा, क्या पास्ट रहे है, तो जाओ उधार टाच करो, आपको वाइफाई कनेक्ट हो जाएगा, तो इस तरह होता है, मतलब बहुत ही आसनी से काम होता है, किसी तरह हैसल नहीं रहेता है, ऐसा है नया और एक टेगनो और पर आपको ब बाद में यहांड करें गांट कर में आपको यहांड किए लाइडने मिल को ही अ söz इस तर काफी आच्छा चीज देखने को मिलागा उसके साथ आभी आभी आपको काफ स्मार्ट डिवाइस में भी इनापसी इनावेल होते देखने को मिलागा जैसा अगर आप बुल्टल स्पिकार की बात करो नई तो आपी जो स्मार्ट फ्रीज हो रहा है रेफ्रीजेटर हो उसमें आपको NFC देखने को मिलता है उसके साथ त्रेलिवीशन में आपको NFC देखने को मिलता है उसमें क्या होता है अगर आपका स्मार्ट होता है और डिवाइस तो आप जाच करो आपका डिवाइस कनेक्ट हो जाता है एक जाम्पिल की तो पर आगर आपका टीवी है नें लो टैम के अंदर आपको time बचेगा और बहुत हिसलक पी होता है यह सबसे अच्छा क्या सी आगा और यह जो बूतूट का करना शुरू हो जाएगा तो यह सब काफी अच्छा अच्छा काम होता है और मानो या ना मानो आने वाली दो साल की आंदर इंडियान मार्केट में आपको हार एक डिवाइज में एनफसी देखने को मिलेगा ही मिलेगा क्योंकि खुद गवर्बर्मेंट अप इंडिया इसकी पर काम कर रहे है कि उसके अच्छे से यूज किया जाए लो सेग्मेंट फोन की आंदर आपको क्या लगता है आपकी फोन में एनफसी है या नहीं है यह सब की बारे में नीचे जरूर कमेंट कीजिए और वीडियो अच्छा लगने पर प्लीज वीडियो में लाइक देना औ आपको आपको आगा चैनल में ना है तो चैनल सब्केप कारके फार्ट वीडियो अच्छा लगने उसको दावाज जीगा तो इस्तर का वीडियो मिलत रहेगा प्लीज लगने तो थैंक्यू फिर एक नया वीडियो मुला को दोले है तब तो प्लीज टाटा वाई बाई दोसले किसाप से अलकाना